चलिए, बहुत सारे स्टूडेंट इस बात को लेके परेशान है कि सर एग्जाम के कम टाइम बचे हैं, तीस तारीख उनतीस तारीख को पहला पेपर है कॉर्पोरेट का, वो सीबीसीएस वाले बच्चों का है, और आपका कब है? और 28 को देख लो इनका है। तो बहुत सारे बच्चे इस बात को लेके परेशान है कि हम कैसे करें ना करें, क्या चीज़ें पहले करनी चाहिए, क्या चीज़ें बाद में करनी चाहिए। इन शॉर्ट कुछ ऐसा बताओ जिससे कि हम एग्ज़ाम के अंदर अच्छे से कर पाएँ। 27 को भी पेपर है सर, 28 को भी है, 29 को भी है, तो ये देख लो। तो इन शॉर्ट पूछना चाहते हो सर कुछ ऐसा बताओ, अब वो टाइम नहीं रहा कि हम पूरा पूरा करेंगे, तो मैं पूरा एक बार डिटेल में बता देता हूँ कि क्या क्या चीज़ें कैसे कैसे करना चाहिए आपको। तो जैसे कॉर्पोरेट का पेपर है, अब बहुत सारे बच्चे ना स्टडी प्लान जैसे मैं बताता हूँ तो बोलते हैं सर पहले तो आपने ये बताया था, तो जो जितना ज़्यादा टाइम होता है ना मैं उसके हिसाब से आपको बताता हूँ। अब टाइम हमारे पास मात्र बारह तेरह दिन है, तो मैं उसके हिसाब से बता रहा हूँ, बारह तीन तेरह दिन के हिसाब से। तो बारह तेरह दिन के हिसाब से अगर देखा जाए तो सबसे पहले आपको कौन कौन से चैप्टर करने चाहिए जो श्योर श्योर एग्जाम में आते हैं और आसान है, आप कर लोगे। नंबर वन पे आपको करना चाहिए sir internal reconstruction. Reconstruction sir वो चैप्टर मैं थोड़ा सा अलग टेक्निक फॉलो कर रहा हूँ। जो बच्चे स्टार्टिंग से सब कुछ करते आ रहे हैं उनको तो कोई दिक्कत नहीं है, जिन बच्चों ने अभी पढ़ना ही स्टार्ट नहीं किया, सोचे दस बारह दिन में कुछ ऐसा बताएँ जिससे कि करके एटलीस्ट पास तो हो जाए हम, तो मैं उसकी बात कर रहा हूँ। इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन, इसके बाद ये आपके एग्जाम में आएगा दस से लेके उन्नीस नंबर के बीच का आएगा जरूर। इसके बाद कर लें आप कैश फ्लो, और ये आपके एग्जाम में ये भी दस से लेके आपका उन्नीस नंबर तक आ सकता है। और ये वाला चैप्टर जो सीबीसीएस है उसमें तो कंफर्म आएगा, लेकिन एनईपी वाले में कैश फ्लो के चॉइस में आ सकता है रेशो, तो ये भी करें। ये सिर्फ ये करना है सिर्फ एनईपी वालों के लिए, जिसके आगे मैं एनईपी लगा दूंगा वो सिर्फ एनईपी वाले बच्चों को करना है, और जिसके आगे मैं सब कुछ लगा रहा हूँ वो तो सबके लिए ही रहेगा। खैर आगे नंबर थ्री, सर तीसरे नंबर पे कौन से चैप्टर को करना है वो बताइए। तीसरे नंबर पे आपको करना है आ, एक दो हो गया, तीसरा फाइनल अकाउंट तो आपका टाइम ले जाएगा।
Valuation of share and goodwill, economic value added इसके साथ साथ कर लेना, छोटा सा चैप्टर है, वैल्यू एडिट ये कर लेना, ये सिर्फ एनईपी में है। इसके बाद नंबर पाँच पे सर इसमें से कितने नंबर का क्वेश्चन आएगा? एनईपी में उन्नीस नंबर का पक्का पक्का श्योर श्योर आएगा। नंबर पाँच पे जो मैं ये चैप्टर बता रहा हूँ, ज्यादा इंटरलिंक नहीं है एक दूसरे से, लेकिन आप करते जाओगे तो होता जाएगा, ठीक है। पांचवा, पांचवें नंबर पे आप करो redemption of preference share capital. मैं हर बार बोलता हूं share capital पहले करें उसके बाद करें, लेकिन अब वो समय नहीं है कि share capital का करा जाए। आपको करना है redemption of preference share capital. छठे नंबर पे करना है बोनस एंड राइट इशू। सातवें नंबर पे करना है बायबैक। इन सभी चैप्टर में से एक क्वेश्चन बनना है आपका, लगभग लगभग मान के चलो उन्नीस नंबर का, सभी में से एक क्वेश्चन बनना है उन्नीस का। अब आठवें पे आ जाओ, इशू ऑफ डिबेंचर, फिर नौवें पे रिडम्पशन ऑफ डिबेंचर, इसमें से भी एक क्वेश्चन आना है और ज़्यादा चांसेस है कि इसके और में आ जाए। मैं चांसेस बोल के चल रहा हूँ, ध्यान रखिएगा, इसके और में आ जाओ। तो जिन बच्चों ने अभी कुछ भी स्टडी नहीं किया, बाकी देखो कुछ जैसे बच्चे हैं तो एप्लीकेशन पे सारे के सारे क्लासेस हमने बिल्कुल अरेंज कर दी है और कुछ रह गई है अरेंज करने के लिए, वो आज या कल अरेंज हो जाएगी डेफिनेटली। अभी कॉस्ट वाले बच्चे अगर कोई देख रहे होंगे लाइव में तो कॉस्ट का देखो जाके फोल्डर सब एकदम न्यू कर दिया है, सब अरेंज कर दिया है, स्टार वगैरह सब लग गए हैं कॉस्ट वाले में, तो वो अभी लग गए हैं आधे घंटे जस्ट पहले, उसी पे काम चल रहा था। नंबर दस पे आपको करना है, एग्जाम से पहले करना है कौन सा, सीएसआर, और इसके आगे लिख लेता हूं मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट। सर ये कौन सा चैप्टर है? ये उन्नीस नंबर का आएगा। सर कौन सा चैप्टर है सीएसआर वाला? लास्ट वाला चैप्टर है एनुअल बोर्ड मीटिंग सीएसआर वाला। तो ये तो लास्ट में करना, पूरा थ्योरी है, आप थ्योरी पढ़ के जाओगे, ट्रिपल बॉटम मॉडल क्या है, तो सारी चीजें हैं।
इसके बाद ग्यारह लास्ट में करो एमेलगमेशन, ग्यारह नंबर पे करो एमेलगमेशन। तो ये चैप्टर है जो कि आपको करके जाने चाहिए, इसमें से क्वेश्चंस आने के पूरे पूरे संभावना है, ठीक है, पूरे पूरे क्वेश्चन। अब सर हमने सिलेबस में से ऐसे कौन कौन से चैप्टर को छोड़ दिया है? कॉर्पोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी लास्ट वाला है, हाँ थ्योरी वाला। अब इसमें से क्या क्या, अब अरे एक तो चैप्टर रह गया फाइनल अकाउंट, इसे ग्यारह पे करो फाइनल अकाउंट, ये फॉर्मेट बेस है, और बारह पे करो एमेलगमेशन, ठीक है। कौन कौन से चैप्टर अभी मैंने इसमें से छोड़ दिए हैं? नंबर वन share capital छोड़ दिए, नंबर दो आपका नहीं रिडेम्पशन डिबेंचर आ गया आपका, नंबर दो बोन ईपीएस जो कि मैं खुद करा दूंगा, उसकी टेंशन मत लेना, ईपीएस कह रहा हूं सॉरी, इसॉप। नंबर तीन इसॉप के बाद इस इसॉप के बाद अंडरराइटर, सिर्फ मैंने ये चैप्टर छोड़ दिए हैं। सीक्वेंसिंग आपको यही रखना है बिल्कुल, जिसमें आपको कोई दिक्कत ना हो। सीक्वेंसिंग आपको यही रखना है जिससे आपको कोई प्रॉब्लम ना हो कि सर कैसे करना है या फिर नहीं करना है। हाँ, जे आर मोंगा बुक से ही मैं बता रहा हूं, और साथ के साथ पढ़ने का सिंपल सा तरीका है, बच्चे पूछ रहे हैं सर कैसे कैसे पढ़ा जाए, तो आपको ना बुक लेनी है, अगर है आपके पास तो वेल एंड गुड, नहीं तो मैं क्लास के अंदर करवा ही रहा हूं, प्लस टेन ईयर लेना है। और आपके पास जैसे आपने सत्ताईस तारीख बोला है, आज पंद्रह तारीख मान लो, चौदह हो गई ना, तो चौदह चौदह दिन, बारह दिन है, तो बारह दिन में कैसे कैसे करोगे वो भी चीजें आपको एक गाइडेंस चाहिए, क्योंकि मैंने बोला जो रिकॉर्डेड है रिकॉर्डेड। आप देखो पढ़ने का तरीका और टाइम टेबल आप अच्छे से समझ लो कैसे करना है। आपके पास सिर्फ एक सब्जेक्ट नहीं है, आपके पास और भी इसके अलावा सब्जेक्ट है, उस सभी को ध्यान में रख के मैं बताऊंगा। सबसे पहले <clears throat> पढ़ने का तरीका क्या होना चाहिए, जैसे इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन है, आप इसके अंदर दो दिन लो, दो दिन का मतलब इसके अंदर आप लो कम से कम छह घंटे, मतलब तीन तीन घंटे दो दिन लगाओ वीडियो देखने में, तीन घंटे तीन घंटे छह पांच घंटे तक आप वीडियो देखे हुए सीक्वेंस से क्वेश्चन। उसके बाद वीडियो देखना बंद कर दोगे इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन का, सीधा टेन ईयर के क्वेश्चंस उठाओगे और सीधा आपको करने किसके टेन ईयर के क्वेश्चन।
और जिसके पास बुक है कुछ बुक के क्वेश्चंस करने हैं, खुद सेल्फ प्रैक्टिस करने हैं, ये नहीं कि वीडियो देखोगे। तो छह घंटे मतलब आप दो दिन में ये खत्म करते हो, और आप क्योंकि बहुत कम टाइम है कॉर्पोरेट पढ़ोगे तो दो ढाई दिन में आप टेन ईयर के क्वेश्चन उठा के करो। अब बहुत सारे मच टेन ईयर के क्वेश्चन उठा के मत करना कि सारे कर लेंगे पच्चीस क्वेश्चन, तो उसमें आप फिर दोबारा अगेन टाइम ले जाओगे, अगेन उसमें टाइम ले जाओगे। तो समझ पा रहे होगे होपफुली। देखो ये वो टाइम है, ये वो समय है जिसमें एक बहुत बड़ा डर भी है, बहुत सारा सिलेबस भी है, और मन के अंदर एक ये भी है कैसे होगा नहीं होगा, पेपर इतना लेंदी है, बहुत सारे सवाल हो सकते हैं आपके मन में। तो मैं उसी को मद्देनजर आपको बता रहा हूं बहुत सिंपल तरीके से कि आपको सिक्स आवर लेने हैं इस चैप्टर को करने के लिए। अब मैं कहूंगा भाई दिन में आप कोई जॉब कर रहे हो क्विट करो, आप कोई अदर एक्टिविटी कर रहे हो क्विट करो, नहीं तो फिर ये पेपर आपको क्विट कर देगा, सिंपल सी बात है। अभी बहुत सारे बच्चे ऐसे लाइव में भी होंगे, अभी मैं लाइव में जुड़ा हूं, लाइव में बहुत सारे बच्चे हैं और मैं श्योरली श्योर श्योर कह सकता हूं कि भाई बहुत सारे ऐसे बच्चे मेरे से पर्सनली कॉल पे भी बात करते हैं, सर मेरा बस एक कॉर्पोरेट का पेपर रह रहा है, बाकी सब पास हो चुका है। अब मैं डरा नहीं रहा, मैं आपको समझा रहा हूं कि कॉर्पोरेट का पेपर यानी उनके काफी टाइम रह गए क्योंकि उन्होंने ध्यान नहीं दिया। तो अब पंद्रह दिन है, पंद्रह दिन आप एकदम मन लगा के मेहनत करो। इसका पेपर कौन सा, कॉर्पोरेट का कौन सा पेपर है? नहीं दूसरा पेपर है। और आपका? हाँ, तो जिनका ऑनर्स वालों का, एसओएल वाले बच्चों का जिनका लेट है, तीस जून है या उनका लेट में जा रहा है, तो वो तो चलो ठीक है अभी कर लेंगे। जिनका अभी दस बारह दिन में वो बड़े ध्यान से देखना। छह घंटे में इसको खत्म करने का तरीका, कैश फ्लो स्टेटमेंट ट्वेल्थ में आपने करा हुआ है, मैं भी प्री रिकॉर्डेड वीडियो अब डालना चालू करूंगा, आज भी मैं रिकॉर्डिंग वीडियो डालूंगा। तो कैश फ्लो स्टेटमेंट सबसे पहले अगर आपने पढ़ा है तो ट्वेल्थ करे हुए आपको ज्यादा समय एक साल भी नहीं हुआ है, समझना। पहले पुरानी रजिस्टर को देखो, हमें ना अपना पहले कंसेप्ट बिल्डअप करना है। होता क्या है जनरली हमारे दिमाग में, हमने अगर पहले पढ़ा हुआ है तो वो माइंड में अगर उसी रजिस्टर को अगर है, अगर बेच दिया तो कुछ नहीं कर सकते। अगर उसी रजिस्टर को देखे तो हमें सारी चीजें बहुत क्विकली रिकॉल होती है, अरे ये किया था, ये किया था, ऐसे किया था। और उसके बाद मेरी क्लासेस को देखो, मेरी क्लासेस के अंदर आपको क्या-क्या देखना है कैश फ्लो स्टेटमेंट में। एक तो देखना है फॉर्मेट, एक देखना है फॉर्मेट और प्लस सारे एडजस्टमेंट और प्लस तीन क्वेश्चंस देखने हैं। जैसे ही ये आपने देख लिए, आपको क्या करना है, सीधा टेन ईयर के क्वेश्चन लगाने हैं। अब जिन बच्चों ने कंजूसी में टेन ईयर भी नहीं खरीदा तो देखो भगवान मालिक है फिर तो। टेन ईयर करने से आप पास नहीं होगे, लेकिन टेन ईयर करने से आइडिया लग जाएगा पेपर कैसा आता है, पेपर में किस तरीके का एडजस्टमेंट होते हैं। बहुत लकीली, क्योंकि आपका मैंने जैसा इंटरनल देखा है, इंटरनल के हिसाब से मुझे नहीं लगता कि आपका बहुत टफ पेपर आएगा, पेपर सो एवरेज रहने वाला है। हाँ, इंटरनल कुछ अनएक्सपेक्टेड टाइप का रहता तो बोल सकता था, लेकिन देखो पेपर किसी ने नहीं देखा, कोई नहीं जानता, बनाने वाला भी नहीं जानता पेपर के कौन सा पेपर सेट होके आएगा, तो उस चीज को तो कह नहीं सकते। लेकिन हाँ, मैंने बता दिया फॉर्मेट और एडजस्टमेंट ये करना खत्म। रेशो ट्वेल्थ की क्लास का आप रेशो उठाओ और पूरा घोट के पी जाओ उस रेशो को। ट्वेल्थ क्लास में रेशो था ना, आप वो वाला उठाओ और पूरे अच्छे से फॉर्मूले लर्न कर लो। आपके ना तो टेन ईयर में रेशो के ज्यादा क्वेश्चंस मिलेंगे, ना ही आपको बुक के अंदर किसी ज्यादा क्वेश्चंस मिलेंगे। मैं अलग से क्वेश्चंस इसकी कोशिश करूँगा कि डाल दूँ, कहीं मेरे पास तीन चार बुक्स होती हैं रेफरेंस में मैं लेता हूं तो उसमें से मैं डाल दूँगा, ठीक है ना, तीन चार। हाँ, लाइव में मैं क्विकली कराऊँगा, क्विकली में करवाऊँगा, वैसे मैं डिटेल भी डाल दूँगा और एक मैं क्विकली भी करवाऊँगा, ठीक है ना। आज ही अपलोड करने वाला हूँ मैं उसमें। इसके बाद valuation of shares, valuation of goodwill, इसके अंदर आपको छह घंटे लेने हैं ज्यादा से ज्यादा। छह घंटे का मतलब मैं मान लूँ दो दिन, और इसमें कितने दिन लेना है सर, ये चैप्टर और ये चैप्टर में दो दिन लो, तो देखो दो, दो चार और दो छह। अगर ये सेक्शन आप कंप्लीट कर लेते हो छह दिन के अंदर, तो मान के चलो आप एग्जाम के अंदर बहुत अच्छे तरीके से करीब 45 नंबर तक का पेपर अटेम्प्ट करने के लायक बन जाते हो। 45 पास होने के लिए 40 चाहिए, तो ये मत समझना कि यही करके जाएँगे पास हो जाएँगे। आपको कम से कम चार क्वेश्चन अटेम्प्ट करने पड़ेंगे आपको एग्जाम के अंदर, तब जाके आप पासिंग मार्क्स के कहते वहाँ तक पहुँच पाओगे आप, ठीक है ना। अब आ जाते हैं सर, इसके बाद देखा जाए तो अब हमारे पास चैप्टर बन, बनता है redemption, preference share, bonus, buyback. भाई साहब मैं रियलिटी बता रहा हूँ, ये चैप्टर एक दिन में खत्म करो दोनों। अब तो डू एंड डाई की सिचुएशन है, हुक मतलब कि करो या फिर खत्म, नहीं तो छोड़ दो, दो ही चीजें हैं। बहुत सारे बच्चे पूछ रहे हैं सर नई क्लासेस ज्वाइन की है, आज भी करिए, अब मैं बहुत परेशान हूँ क्या करूँ, तो उनके लिए एक दिन लो, सिंपल वीडियो देखा, वीडियो में बुक के क्वेश्चंस हैं, टेन ईयर उठाया, करने बैठ गए। हाँ, टेन ईयर में काफी जगह पे कुछ अगर मिसप्रिंट वगैरह मिल जाए तो आपको डाउट नंबर दे रखा है, डाउट पे सेंड करोगे तो उस पर सॉल्व होगा। लेकिन हाँ, अब कुछ बच्चे क्या करते हैं कि पूरे टेन ईयर की फोटो खींच के भेज देंगे, बोलेंगे ये पूरा बता दो, तो वो नहीं। डाउट का मतलब है एक पॉइंट और उसके ऊपर वॉइस नोट के ये पॉइंट समझ में नहीं आया। हाँ, आपने पढ़ रखा है तो कई बार ऐसा होता है डाउट कि आज डाउट बोला है, चैप्टर एट खत्म हो गया है, चैप्टर एट मैंने पढ़ा नहीं, चलो देखते हैं, और ये समझ में नहीं आ रहा मेरे को, फोटो खींचा भेज दिया। तो वो वाली चीजें डाउट आपके सॉर्ट आउट नहीं होंगे, आप अननेसेसरी के परेशान होते रहोगे। और फोन कॉल पे आपके डाउट तो सॉल्व होएंगे ही नहीं, मैं क्लियर कर दूं। आप व्हाट्सएप पे भेजोगे तो जल्दी सॉल्व हो जाएंगे। कई बच्चे क्या करते हैं कि कॉल पे कॉल, कॉल पे कॉल करते हैं तो उनको दिक्कत हो जाती है और वो अननेसेसरी के क्या हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं, मेरा डाउट ही नहीं हो रहा। आप आगे बढ़ते जाओ, डाउट सारे सॉल्व हो रहे हैं। सर पहले फाइव मार्क्स का थ्योरी आएगा, आता था बस, बिल्कुल पहले इतना ही आता था, अब नहीं आ रहा ज्यादा। अभी बच्चे पूछ रहे हैं कैन आई कॉल यू, अभी तो क्लास में है और इसके बाद भी क्लास है। अब इसके बाद फाइनली हम अगर ये चैप्टर कर लेते हैं, रिडम्पशन और प्रेफरेंस शेयर करो, इसमें भैया दो दिन लग जाएंगे, तो तीन दिन हो गए। तो हम टाइम को कैटेगरी करें तो वीडियो बहुत लंबी बन रही है, मैं यूट्यूब पे भी डाल दूंगा बच्चों के लिए। जो बच्चे अभी सोच रहे हैं कि सर ये सारी वीडियो यूट्यूब पे नहीं आई, तो भैया उसमें डलने में टाइम लगता है, एक दिन में दस दस वीडियो डल रही है। जिनको वैसे स्टार्ट करना है वो डिस्क्रिप्शन में लिंक वगैरह भी मैं डाल दूंगा, वो पूछ सकते हैं कि सर क्या है क्या है नहीं है, कुछ गाइडेंस फ्री मिल जाएगी आपको। क्लासेस चाहिए तो वो एप्लीकेशन पे जो कि एक नॉमिनल प्राइस पे सभी बच्चों ने ले रखा है, उसके हिसाब से आपका चलता रहेगा। अब मेरा काम है सिर्फ आपको ज़्यादा से ज़्यादा गाइड करना और सही डायरेक्शन में ले जाना, ताकि मैं आपको अच्छे मार्क्स की तरफ ले जा पाऊँ, ठीक है। ये तीन दिन तो कितने टाइम हो गए सर? दो दिन हो गए, दो और दो चार दिन, चार और दो छह दिन, और छह और तीन नौ दिन हो गए। हमारे पास टोटल बारह तेरह दिन ही है। इसके बाद भैया आंख बंद करके इस चैप्टर को करना है और इसको करने में आप चार से पांच घंटे दोगे ना हो जाएगा, और ये एक दिन में ही खत्म करना है आपको थ्योरी का। हालांकि मैंने सारी थ्योरी समझा दी है कि होता क्या है, किस तरीके से होता है, लेकिन आपको टेन ईयर उठाना है। टेन ईयर में सारी थ्योरी मैंने बड़े अच्छे से डाली हुई है, तो टेन ईयर के थ्योरी पढ़ के जाओ और डेफिनेटली हंड्रेड एंड टेन परसेंट उसी में से थ्योरी एज इट इज उठ के आएगा। ऐसा नहीं है कि थ्योरी के अंदर कुछ बहुत बड़ा चेंजेस हो जाएगा। वही थ्योरी आना होता है कि एनुअल बोर्ड मीटिंग क्या होता है, ट्रिपल बॉटम क्या होता है, एक्स बी आर एल क्या है, यही सब के ऊपर थ्योरी आते हैं इसमें से, ठीक है। इसके बाद आप फाइनल अकाउंट उठाएंगे। फाइनल अकाउंट को आप ना देखो दो से तीन दिन दे सकते हो, लास्ट मोमेंट है आपके पास, फाइनल अकाउंट उठाओगे, दो से तीन दिन दोगे इसको। इसमें फॉर्मेटिंग आना चाहिए एग्जाम के अंदर। अगर आप फॉर्मेटिंग अच्छे से करते हो और एडजस्टमेंट, एडजस्टमेंट अगर मैं बताऊं ना तो फर्स्ट ईयर से तो बहुत सस्ते एडजस्टमेंट है इसमें। फर्स्ट ईयर में तो फिर भी बहुत मतलब कि मान के टफ था, ये था जीएसटी था, ये था, दिमाग घूम जाता था। फर्स्ट ईयर से एडजस्टमेंट टेन परसेंट भी नहीं है फर्स्ट ईयर का एडजस्टमेंट के बराबर अगर देखा जाए तो। बस यहां पे सबसे बड़ी जान की आफत आती है फॉर्मेटिंग। तो मैं बोल रहा हूं यहाँ पे दो दिन आपको देने फॉर्मेटिंग। और फॉर्मेटिंग कैसे करना है, पहली क्लास देखी, रजिस्टर पे लिख लिया और माइंड में रिकॉल करते रहना है कि सर ये था, ये था, इसके बाद ये पॉइंट, ये पॉइंट, और क्वेश्चन करते रहना है आपको, तभी हो सकता है।
पर सर ने सरेंडर ऑफ शेयर सिलेबस का पार्ट ही नहीं है, दिया ही नहीं है, मैं अलग से पुरानी वीडियो डालूँगा उसमें। नहीं, सीएसआर सीबीसीएस में नहीं है। ये सारे चैप्टर करने के बाद फाइनली एमेलगमेशन पे उठाना हाथ। एमेलगमेशन करोगे, एमेलगमेशन बहुत मुश्किल नहीं है, लेकिन एक र्यूमर्स चलता है कि एमेलगमेशन मुश्किल होता है, लेकिन बहुत मुश्किल नहीं है। आपका सिंपल परचेज कंसिडरेशन निकालना आना चाहिए। अगर परचेज कंसिडरेशन आ जाता है, कुछ बायर और सेलर की जनरल एंट्री है जिससे आप कर पाओगे। तो ये सारे के सारे मैंने आपको चैप्टर्स बताए। हाँ, इसके साथ के साथ मैं कुछ चैप्टर आपको बिना एक्स्ट्रा एफर्ट के करा दूँगा, जैसे कि आपका ईसॉप हो गया, जैसे कि आपका अंडरराइटर हो गया। इसमें आपको कुछ नहीं करना, मेरे साथ साथ क्लास में करोगे हो जाएगा आपका, उसमें ऐसा बहुत ज्यादा एफर्ट नहीं लगाना। आपको एक एक मिनट बड़ा संभाल के चलना, एक एक मिनट संभालना है आपको, इस बात का ध्यान रखना। ऐसा नहीं कि यार अभी तो बारह दिन है, मैं एक हफ्ते में कर लूँगा। फिर आप सोचोगे जैसे मैंने प्लान बना दिया, मान लेते हैं कि ये चालीस घंटे, अगर चालीस घंटे का प्लान है तो बहुत सारे बच्चे क्या डिवाइड करेंगे, बारह दिन और चालीस घंटे, तो चालीस डिवाइडेड बाय बारह, तो मान के चलो ढाई घंटे एक दिन के हैं, तो सोचेंगे यार ढाई घंटे एक दिन के हैं, फिर एक दिन आप आराम कर लोगे। फिर सोचोगे चालीस डिवाइडेड बाई ग्यारह करते हैं, अब चालीस डिवाइडेड बाई ग्यारह, फिर सोचोगे यार ये तीन घंटे हुए, अरे तीन तो क्या मैं पाँच भी पढ़ लूँगा, फिर एक दिन और आराम कर लोगे, फिर वो चार घंटे हो जाएँगे, फिर एक दिन और आराम, फिर पाँच घंटे हो जाएँगे, और जब बचेंगे तीन दिन बोलेंगे अब क्या करें, अब कुछ नहीं है। तो एक एक मूवमेंट मैंने जो टाइम लिखा है यहाँ क्राइटेरिया, आपको उस टाइम से कहीं और ज्यादा करना है। सीएसआर तो एक दिन का चैप्टर है, ये एक दिन का चैप्टर है, सीबीसीएस में नहीं है, एक दिन का चैप्टर है। और सीबीसीएस वाले होल्डिंग को करके जाएँ जरूर से जरूर, होल्डिंग तो अलग से ही क्वेश्चन आएगा, कैश फ्लो अलग से क्वेश्चन आएगा, आपका फाइनल अकाउंट अलग से क्वेश्चन आएगा। तो सीबीसीएस वालों को कंपेरेटिवली एनईपी से थोड़े से हल्के पड़ जाते हैं अगर होल्डिंग को हटा दिया जाए तो। हाँ सर exam की डेट कब है? ये लो भाई, अब बच्चे पूछ रहे हैं exam की डेट। exam पता है कितने हैं? बहुत सारे exam है, तो एक डेट ना बताऊँ, सत्ताईस को भी है, अट्ठाईस को भी है, उनतीस को भी है, तीस जून को भी है, और बताओ कौन कौन से, वो तो आपको देखना पड़ेगा। और सबका सिलेबस का डेट शीट डाला हुआ है। हाँ संडे भी होगा, दिवाली होली सब हो जाता है exam, ऐसा नहीं है कि इसी टाइम होगा। हाँ तो संडे, पिछली बार तो सारा सैटरडे सैटरडे था ना, और थर्ड सेमेस्टर वालों का संडे संडे था, तो यहाँ पे कोई त्यौहार कोई ये नहीं चलता, exam होगा। बहुत सारे बच्चे इस उम्मीद में थे कि भाई डेट शीट बढ़ जाएगी, कुछ अलग आएगा, तो आपने देख ही लिया। प्लीज कैश फ्लो के एडजस्टमेंट करा दो लाइव में, ठीक है सर। अट्ठाईस मई से सर स्कॉलरशिप आई है।
बैंक में तो आपने भरा था? अरे बना के दे देना चाहिए था। अब चलो जिसकी स्कॉलरशिप आ गई है बहुत बहुत मुबारक हो, लेकिन उस स्कॉलरशिप के बिल्कुल मगन में मत रहना कि मेरे पैसे आ गए हैं तो आपको पढ़ाई करनी है। स्पेशली देखो जो आपका कंपनी लॉ है, मैं गारंटीड कह सकता हूं कि चार दिन भी बोलोगे ना, मैं चार दिन में क्वेश्चंस बता दूंगा, पास हो जाओगे। लेकिन कॉर्पोरेट के अंदर थोड़ा सा पंगा है, मैं पहली क्लास से ये बात को कह के चल रहा हूं। डिबेंचर और शेयर में चॉइस, देखो डिबेंचर और शेयर में चॉइस नहीं आता, ये वाला पोर्शन और शेयर में चॉइस आता है। share capital मैंने नहीं बताया क्योंकि अब इतना टाइम नहीं है। जिन बच्चों का ट्वेल्थ में बहुत स्ट्रांग था share capital, ट्वेल्थ वाला पोर्शन करके जाओ और उस वीडियो के अंदर जो दे रखे हैं लास्ट लास्ट के क्वेश्चन वो कर लो, एक दो इनफ टू इनफ है बस। वो कंपनी लॉ के भी बता देंगे कौन से चैप्टर कैसे करना है, पहले आप इसको देख लो। होपफुली आपको ये पूरा का पूरा समझ में आ गया होगा। टेन ईयर मस्ट है, हर जगह बोल रहा हूं। बहुत सारे बच्चे ऐसे गलती करते हैं कि टेन ईयर की पीडीएफ या फोटो से करने की कोशिश करते हैं, जो कि एक प्रॉब्लम प्रॉब्लम है। मैं कहूंगा हार्ड कॉपी लो, टेन ईयर मेरे पास पड़ा हुआ तो है, आपको ये मिल जाएगा टेन ईयर। और टेन ईयर के कुछ बच्चे इस साइज पे मत जाना, इसके अंदर मैंने एक्स्ट्रा क्वेश्चन डाले हैं आपको पीछे पास्ट ईयर से। टेन ईयर करने का तरीका भी देखो, काफी सारे बच्चे क्या करते हैं स्टार्टिंग से करने लग गए ऐसे। आपको हर चैप्टर का बड़े अच्छे तरीके से दे रखा है। एक बार पहले आप एक डेढ़ घंटा टेन ईयर को अंडरस्टैंड करने में लगाओ। सबसे पहले आपके थ्योरी गिवन है पूरे चैप्टर्स के, उसके बाद आपके पूरे चैप्टर के प्रैक्टिकल गिवन है, जिसके नीचे ईयर लिखा हुआ है, याद रखना जिसके नीचे ईयर लिखा हुआ है जो एग्जाम में आया हुआ है, उन्हीं क्वेश्चंस को ज्यादा से ज्यादा मोर करो कि इसको तो करना ही करना है किसी हाल में। और हर क्वेश्चन में लगभग लगभग लगाओ, क्योंकि पास्ट ईयर के ही पेपर हैं ये सारे का सारा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के थ्योरी अभी पीडीएफ डलवा देते हैं कि कौन कौन से थ्योरी हैं और उसके आंसर्स कहाँ मिलेंगे, आपको टेन ईयर के अंदर मिल जाएंगे सारे आंसर उसके। ठीक है, टेन ईयर में सारे के सारे थ्योरी के आंसर मिल जाएंगे आपको।